Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम छोटे बच्चे के लिए नेकर बनाना सिखाएंगे, तो आप हमारी वीडियो का अंत तक जरूर देखें। तो यहाँ पर देखिए मैंने कपड़ा लिया है और ये कपड़ा हमारा शर्ट का बचा हुआ है। तो यहाँ पर हम दोनों पार्ट की एक साथ में कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हमें कुछ इस तरह से अच्छे से फोल्ड करके बिछा देना है। तो यहाँ पर मैंने कपड़े को बिछा लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे की तरफ डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे नीचे फोल्ड करने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे और यहाँ से लंबाई नापेंगे। तो यहाँ पर हम लंबाई रखेंगे नौ इंच। तो नौ इंच पर हमें निशान लगाना है। तो यहाँ पर भी इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे इलास्टिक को डालने के लिए। तो यहाँ पर भी हमें सीधी लाइन खींच देनी है और चौड़ाई में हम यहाँ पर आठ इंच पर निशान लगाएंगे और इस तरह से हमें नीचे से ऊपर तक कुछ इस तरह से तिरछे में लाइन खींच देनी है। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इस तरह से कटिंग करेंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। यहाँ पर इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर कट लगा देंगे। तो हमारे पल्ले की कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, म्यानी की कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हम कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे और तिरछे में म्यानी कटिंग करेंगे। देखिए इसकी चौड़ाई पाँच इंच है और लंबाई छः इंच है। फिर हम यहाँ पर पल्ले को लेंगे और यहाँ पर नीचे की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। जितना हमारा मार्जिन है उतना फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है, इसको सीधा रखेंगे और यहाँ पर हमें एक इंच पर निशान लगाना है। एक इंच पर हम इस तरह से म्यानी को रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर दाब सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने दाब सिलाई को भी लगा लिया है, इसको सीधा रखेंगे। और यहाँ पर हमने दूसरे पल्ले पर भी नीचे से फोल्ड करके सिलाई को लगा लिया है। अब हम यहाँ पर दोनों पल्ले को बराबर करेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे। और इसमें हमें दाब सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने एक म्यानी को सिल लिया है। पल्ले को सीधा रखेंगे और एक इंच छोड़ के हम यहाँ पर दूसरी म्यानी को भी कुछ इस तरह से रखेंगे और फिर आधा इंच का मार्जिन छोड़ के एक सीधी सिलाई लगा देंगे। इसमें भी हमें दाब सिलाई लगा देनी है।
तो यहाँ पर मैंने दाब सिलाई को भी लगा लिया है। अब हम यहाँ पर दोनों पल्ले को बराबर करेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों म्यानी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर नीचे से भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हम पहुँचे की चौड़ाई रखेंगे साढ़े छः इंच। तो साढ़े छः इंच पर हमें इस तरह से सिलाई लगा देनी है, ठीक है। दोनों पहुँचे में हमें यहाँ पर सिलाई लगा देंगे और सिलाई यहाँ पर हम डबल लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। इसको इस तरह से सीधा करेंगे और इसमें इलास्टिक सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक इलास्टिक को लिया है। तो पहले हम इसकी लंबाई नाप लेते हैं। तो लंबाई हमारी साढ़े सोलह इंच आ रही है। इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इस तरह से रखेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पर इलास्टिक को रखेंगे। तो जितना हमारा मार्जिन है उतना फोल्ड करके हमें इलास्टिक को सिल लेना है। हल्के हाथों से हम इलास्टिक को खींचते जाएंगे और यहाँ पर इस तरह से इसको फोल्ड करके सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर हमने इलास्टिक को सिल लिया है। इसको तरह से बराबर करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारा नेकर है वो बनकर तैयार हो गया है। ये नेकर हमने छोटे बच्चे के लिए बनाया है। तो इसी तरीके से आप भी अपने छोटे बच्चे के लिए नेकर बना सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिल जाएगी। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.